हेलो बच्चों, I am Rashmi, your MathsTeacher. I hope आप सब अच्छे होंगे। तो आज का वीडियो मेरा क्लास 10th और 12th के लिए है। तो 6 नवंबर को आपका, अ, OMR से रिलेटेड एक सर्कुलर आया था जिसमें OMR के सारे रूल लिखे हुए थे। तो यहाँ पे आज हम बात करेंगे कि OMR sheet का practice session है, कैसे आपको OMR sheet को fill करना है, क्या गलतियां नहीं करनी है, क्या करने पर आपके मार्क्स इंक्लूड होंगे और क्या गड़बड़ आप करोगे कि आपके मार्क्स कट जाएंगे, वो सारा चीज हम यहाँ पे आज पूरे OMR sheet को fill करके यहाँ पर देखेंगे। तो OMR sheet से रिलेटेड यहाँ पे कंप्लीट नॉलेज आपको मिलेगा कैसे fill करना है। तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना है, पूरी प्रोसेस मैं आपको समझाऊंगी, डिटेल में एक्सप्लेन करूंगी। तो एग्जाम में आपको देखो ऐसी OMR sheet मिलेगी जो हमें यहाँ पे प्रैक्ट-, अ, दिखाई हुई थी ना, ये, ये वाली जो OMR sheet है ना, ये हमें उसमें दिखाई थी जो हमारा सर्कुलर आया था उसमें। तो ऐसी ही आपको OMR sheet मिलेगी। तो ये मैंने practice के लिए उन्होंने, अ, प्रिंट आउट्स आप निकाल सकते हो, तो ये मैंने वहीं से निकाला है। तो आप भी अगर, आपको भी अगर इस तरह से practice करनी है तो आप इस तरह की OMR sheet print out निकाल के और practice कर सकते हो। तो OMR sheet तक पहुंचने से पहले हमें और किन किन बातों का ध्यान रखना है पहले वो देख लेते हैं। तो फर्स्ट थिंग आपका यहाँ पर है कि 11:30 से आपका एग्जाम स्टार्ट होगा। आपको पता है कि 90 मिनट का हमारा पेपर होने वाला है। तो 11:10 से लेकर के 11:30 तक आपको रीडिंग टाइम मिलेगा। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट टाइम है, इस 20 मिनट को आपको यहाँ से वेस्ट नहीं होने देना है। तो आपको एग्जाम सेंटर पे जब फर्स्ट डे आपका पेपर है ना, तो आप 10:30 तक वहां पर पहुंच जाना, क्योंकि, अ, कोविड के प्रोटोकॉल होंगे, बहुत सारी चेकिंग होगी, तो उसके लिए भी टाइम लगेगा। तो 10:30 तक आप पहुंच जाना, बाद में आप समझ जाओगे कि कितने बजे तक आपको जाना है। तो 10:30 टू 10:45 तक आपको वहां पहुंच जाना है। 11:10 आपको पेपर मिल जाएगा। तो ये 11:10 टू 11:30 आपका रीडिंग टाइम होगा और ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जिसमें आप पूरा डिसाइड करते हो कि इस क्वेश्चन के लिए इन क्वेश्चंस मुझे कितने क्वेश्चंस करने हैं, क्या चीज उसमें मुझे अप्लाई करनी है, कौन से टेबल मुझे चाहिए कि क्या फॉर्मूलाज मेरे दिमाग में। तो एक सीन आप बनाते हो कि 20 में से मुझे 50 में से टोटल 40 क्वेश्चन करने, तो कौन से 10 नहीं करने, वो आप इस टाइम में वहां पर डिसाइड कर सकते हो। फिर नेक्स्ट थिंग, आपको एडमिट कार्ड अपना साथ में लेकर के जाना है। एडमिट कार्ड लेकर के नहीं जाओगे तो आपको एग्जाम में बैठने नहीं दिया जाएगा। थर्ड थिंग, आपको ब्लैक और ब्लू बॉल पॉइंट से ही OMR sheet को fill करना है। तो ये आप वहां पे ध्यान रखना कि एक अच्छी क्वालिटी का बॉल पेन खरीद लो कि जो इतना भी ड्राई ना हो कि सर्कल भरने में बहुत टाइम लगा रहा हो, और इतना भी मतलब उसमें से इंक ना निकल रही हो कि आप फिंगर ऐसे करो और वो फैल जाए। और नेक्स्ट इंपॉर्टेंट थिंग आपको यहाँ पे ये है कि पेंसिल का यूज आपको बिल्कुल भी वहां पर नहीं करना है, क्योंकि इस सर्कुलर में साफ साफ लिखा हुआ था, जो कि हमारे पास 6 तारीख को आया था, ये देखो 6 तारीख को आया था, तो इसमें लिखा हुआ था कि आप पेंसिल जो है वो बिल्कुल भी यूज नहीं कर सकते। अगर किसी बच्चे ने OMR sheet को पेंसिल से fill किया तो उसके खिलाफ स्ट्रिक्ट, अ, एक्शन लिया जाएगा और ये अनफेयर होगा, रूल्स के अनफेयर होगा। तो ये चीज आप वहां पर ध्यान रखना। तो उसके बाद हम चलते हैं हमारी OMR sheet पे।
तो ये तो हमारी practice OMR शीट है। तो सीबीएसई ने वैसे भी आपका काम बहुत इजी कर दिया है। सबसे पहले जो आपका यहाँ पे जिसमें आप बहुत ज्यादा गलतियां करोगे नाम भरने में, सेंटर भरने में, तो सीबीएसई आपको कहेगी यहाँ पे जो भी OMR शीट देगी उसमें आपकी ये सारी इंफॉर्मेशन वहां पर प्री फिल्ड होगी। आपका रोल नंबर आपका नंबर्स में होगा, यहाँ पे वर्ड्स में होगा, आपका यहाँ पे डे हो गया, डेट हो गया, आपका यहाँ पे सेंटर का नेम हो गया, नंबर हो गया, सब्जेक्ट कोड हो गया, आपका नेम, आपके फादर का नेम, आपका स्कूल का कोड नेम, ये सारा कुछ वहां पर पहले से भरा हुआ होगा। आपको सिर्फ क्या करना है, आप यहाँ पे अपना एडमिट कार्ड रखना, यहाँ पे एक एक इंफॉर्मेशन उसमें से चेक कर लेना। आप इंफॉर्मेशन को चेक कर लिया, सब कुछ सही है और ये हंड्रेड परसेंट सही होगी, कोई भी एरर वहां पे नहीं होगी। फिर भी कहीं पे कोई मिस्टेक्स हो, स्पेलिंग की मिस्टेक हो, तो आप अपने एग्जामिनर से या फिर इन्विजिलेटर जो भी आपकी क्लास में होगा उससे बात कर लेना। तो जिसके मिस्टेक होगी वो तो ये काम करेगा, और जिसके कोई मिस्टेक नहीं है उसको क्या करना है, ये जो नीचे ब्लॉक दिया हुआ है यहाँ पर, उसमें आपको यहाँ पे ये जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है, I confirm that all particulars given above are correct, ये स्टेटमेंट एज it is वहां पे क्या कर देना है, आपको कॉपी कर देना है और यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर देना है। लिख लिया, देखो ये स्टेटमेंट मैंने यहाँ से एज it is copy करके लिख दिया। अब मैं यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर रही हूँ, तो ये भी आपको क्या करना है, ऐसे ही अपना सिग्नेचर कर देना है। ये काम भी कर लिया। नेक्स्ट आपको यहाँ पे ये आपका क्वेश्चन पेपर का जो कोड है वो यहाँ पे एज इट इज भरना है। तो वो लेटर्स में भी हो सकता है, डिजिट में भी हो सकता है, जैसा भी आपको यहाँ क्वेश्चन पेपर के यहाँ राइट में लिखा होगा तो उसको एज इट इज वहां क्वेश्चन पेपर से आप यहाँ पे कॉपी कर लेना। फिर उसके बाद आपके यहाँ पे दिया हुआ ये रॉन्ग मेथड है सर्कल को, एक बबल को fill करने के लिए, ये आपके राइट मेथड है। तो सर्कल बस सिंपल तरीका यही कि जो भी आप आंसर सेलेक्ट कर रहे हो उसमें सर्कल को पूरा का पूरा भरना है। कहीं पे भी है नहीं कि ये क्रॉस कर दिया, ये दूसरा कर दिया, इस तरह से नहीं करना है। आधा भरना नहीं है, क्रॉस नहीं करना, टिक नहीं करना, बस उस सर्कल को आपको fill कर देना है। ठीक है, फिर आते हैं अब हमारे नेक्स्ट पॉइंट पे कि यहाँ पे ये जो ब्लॉक है इसमें आपका जो क्लास में एग्जामिनर होगा, जो इन्विजिलेटर होगा, वो यहाँ पर आपका साइन करेगा। तो ये जरूर आप देख लेना कि वो कर ले, वैसे तो उनकी ड्यूटी है वो कर ही लेंगे। और ये नीचे आपको यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है ना, ये सारा काम आपका चेक करने वाले का या स्कूल का है, आपका कोई यहाँ पे काम नहीं है। अब आपका मेन काम यहाँ पर है, या आपकी एक्चुअल में क्या है, आंसर शीट है। तो देखो इसमें टोटल आपको 60 क्वेश्चंस दिया है, 1 से लेकर के 60 क्वेश्चंस यहाँ पे आप fill कर सकते हो। तो इसका मतलब ये नहीं है कि आप कुछ काट पीट करके 1 नंबर के क्वेश्चन को इधर कर दो, ऐसा कुछ नहीं करना है। आपके क्वेश्चन में अगर 50 क्वेश्चंस है, आपका क्वेश्चन पेपर में 50 क्वेश्चन है, तो आपको 50 तक ही fill करना है। इसके नीचे वाले जो है वो आपके चेक नहीं किए जाएंगे। आप सिर्फ यहाँ पे 50 तक ही अटेम्प्ट कर सकते हो, उसके बाद वाले आपको देखेंगे भी नहीं अगर आपने इसमें कुछ कर दिया तो। किसी के पेपर में 45 क्वेश्चन है तो ओनली वो आपके यहाँ पे 45 तक ही चेक करेंगे, उसके आगे वाले को चेक नहीं करेंगे, इवैल्यूएट नहीं करेंगे। तो ये फर्स्ट पॉइंट आपको यहाँ पे ध्यान रखना है।
फिर सेकंड टाइम आप यहाँ पे देखो, बहुत से बच्चों के दिमाग में ये खुरापात आ रही है कि यार वो सोच रहे हैं ऐसे कि यार मैंने फर्स्ट को fill किया, मुझे लग रहा है ये मेरा सही नहीं है, तो मैं इसको यहाँ पे क्या मार देता हूँ, कट मार देता हूँ और मैं लिख देता हूँ इस 52 क्वेश्चन को मैं यहाँ पे क्वेश्चन काट दिया, यहाँ पे वन कर दिया, इसको मैं यहाँ पे भी लिख लेता हूँ वन और इसका आंसर मैं यहाँ पे भर के यहाँ लिख देता हूँ। तो ये भी गलत है, आपको ऐसे भी नहीं करना है, ये भी आपका नहीं चेक होगा। वन क्वेश्चन यहाँ है तो यही वन है, इधर आप किसी को यहाँ पे वन टू थ्री नहीं बना सकते हो, ठीक है। तो ये आपको यहाँ पे ध्यान रखना है। तो पहले से आप क्या करो, यहाँ सेक्शन वाइज लाइन बना दिया करो कि ये आ, मेरे फर्स्ट ट्वेंटी क्वेश्चन है तो ये ट्वेंटी मुझे यहाँ तक लिखने हैं, फिर नेक्स्ट ट्वेंटी है तो नेक्स्ट ट्वेंटी मेरे यहाँ फोर्टी तक हो जाएंगे, और फिर मेरे टेन है तो मेरा यहाँ फिफ्टी तक हो जाएगा। तो ये मेरे काम यहाँ पर हो जाएंगे। तो इस तरह से करके आप वहां पर लिख लेना। फिर सेकेंड थिंग आप यहाँ पे देखो, अब आंसर्स कैसे fill करने हैं। आंसर्स fill करने के पास हमारे पास यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन है। ये क्वेश्चन नंबर वन है, फिर आपके चार रिस्पॉन्सेज है, यानी A option, B option, C option, D option. फिर एक स्टार बना के एक ब्लॉक दिया हुआ है, एक हैश बना के एक और सर्कल दिया हुआ है जिसमें क्वेश्चन नंबर लिखा हुआ है। तो मुझे अगर यहाँ पे सेक्शन ए सॉल्व करना है, सेक्शन ए में मेरे टोटल क्या है, ट्वेंटी क्वेश्चन है, तो पहले मैं ट्वेंटी सॉल्व कर रही हूँ, ठीक है। और हाथ का हाथ भर लेना, ये नहीं कि बाद में भरूंगा फिर पैनिक हो जाओगे, सब उल्टा सीधा भर लोगे। तो सबसे पहले मैं पहले दस क्वेश्चन सॉल्व करूंगा या पहले पांच पांच का सेट सॉल्व करके पांच पांच के सेट में भरूंगा, ऐसे करके आपको भरना है। तो मैंने क्वेश्चन नंबर वन सॉल्व किया और ये बहुत ईजी, मैंने दस बार practice किया, मैं हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट हूँ कि इसका आंसर मेरा ए ही होगा। तो जिस क्वेश्चन के लिए आप हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंट हो उसका फटाफट से आप यहाँ पे क्या कर लो, सर्कल फिर कर लिया और अपने रिस्पॉन्स को ब्लॉक में भी लिखना है, तो आपको यहाँ पे क्या मिल जाएगा, पूरा मार्क्स मिल जाएगा। अब यही आपका यहाँ पे देखो चार कंडीशंस हो सकती है, आप यहाँ पे क्या क्या गलती करोगे देखो, ठीक है। तो ये मैं आपको कलर से fill करके, लेकिन आपको यहाँ पे बॉल पेन से ही fill करना है। तो मेरा फर्स्ट वाला ऑप्शन तो ये था कि मेरा ए के लिए मैं फुल्ली यहाँ पे कॉन्फिडेंट हूँ कि इसका आंसर मेरा फर्स्ट का ए ही होगा, तो मैंने ये कर दिया, यहाँ लिख दिया, मुझे यहाँ पे राइट ए वन मार्क मिल गया। लेकिन किसी बच्चे ने क्या किया, यहाँ पर आ, इस सर्कल को तो fill कर दिया लेकिन ब्लॉक में आंसर नहीं लिखा। ये वाला जो ब्लॉक है ना, इसमें आंसर नहीं लिखा, तो आपको मार्क्स नहीं मिलेगा, जीरो मार्क्स मिलेगा। लेकिन तीसरा बच्चा है जिसने सर्कल तो fill नहीं किया लेकिन यहाँ पे ऑप्शन लिख दिया, तो उसको यहाँ पे पूरा मार्क्स मिल जाएगा। तो आपको यहाँ पे दो चीज है, देखो ये सर्कल, ये जो ब्लॉक आपको दिए हुए ना, ये ब्लॉक भरने कंपलसरी, आप सर्कल चाहे करो या ना करो, लेकिन इन ब्लॉक में जो आंसर लिखा होगा वही फाइनल आंसर होगा। तो आप सर्कल चाहे थोड़ा 50 या 80% कॉन्फिडेंट तो कर लो, लेकिन इन ब्लॉक को आप 100% श्योर हो तभी इनको आपको fill करना है, अदरवाइज आपको ये नहीं fill करना है, ठीक है। तो सर्कल का यहाँ पे वो नहीं देखेंगे, आपने सर्कल को fill किया नहीं किया उनको कोई मतलब नहीं, इस ब्लॉक में सारे आंसर्स आपके क्या होने चाहिए, लिखे होने चाहिए। तो ये दोनों भर रहे हो तब भी आपका सही है, ओनली ब्लॉक में आंसर लिख रहे हो तब भी सही है, लेकिन ओनली सर्कल कर रहे हो, ब्लॉक में आंसर नहीं लिख रहे हो, तो यहाँ पे आपको जीरो मार्क्स मिलेंगे, यहाँ पे इसको देखा ही नहीं जाएगा।
तो ये साथ समझ में आ गई। अब और यहाँ पे और इस तरह से नंबर चेंज नहीं करना है, जो मैंने आपको बता दिया वन है तो ये वन ही रहेगा। अब देखो क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आया। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ में आपने सॉल्व किया, लेकिन आप हंड्रेड परसेंट श्योर नहीं हो कि यार यही इसका आंसर आना चाहिए। तो आपने कैलकुलेशन भी की, लेकिन आपको लग नहीं रहा कि यार ये आंसर होगा, लेकिन चलो मैं सर्कल तो भर देता हूं, तो मेरा बी ऑप्शन यहाँ पे सही आ रहा। लेकिन जब आगे आगे आप सॉल्व करते गए सॉल्व करते गए तो आपको लगा कि नहीं यार मैंने वहां पे ये गड़बड़ की थी, मैंने रूट सही नहीं निकाला। तो रूट निकाल के लाए, आपको बोला नहीं इसका ऑप्शन तो डी आपका सही आ रहा था। तो मैंने आपको कहा कि थोड़ा बहुत श्योर हो तो आप ये भर सकते हो, लेकिन इस ब्लॉक में आंसर आप हंड्रेड परसेंट श्योर हो तभी भर सकते हो। तो आपने यहाँ पे देखा कि सॉल्व करके नहीं, अब मुझे पता चल गया इसका आंसर डी है, तो आप यहाँ पे डी fill कर दो। अब सर्कल चाहे बी है, ऑप्शन आपने यहाँ पे डी रख दिया, तब भी आपको यहाँ पे वन मार्क मिलेगा, क्योंकि ब्लॉक को ही लास्ट में देखा जाएगा। अब यहाँ पे क्या हो गया, अब 20 क्वेश्चन आपको पूछे हैं। अब 20 में से मान लो आपने यहाँ पर, जरूरी नहीं कि किसी बच्चे को सिर्फ चार नहीं आते हो, किसी को दो नहीं आते हो, अट्ठारह बहुत अच्छे से आते हो, तो लेकिन उसने क्या कर दिया, कहीं पे कोई ब्लॉक भरने में गलती करी, तो वो कैसे करेगा। तो जैसे ये वाला क्वेश्चन है, अब आपने यहाँ पे बी, आपको लग रहा है कि नहीं इसका ऑप्शन तो मेरा बी भी नहीं है और डी भी नहीं है, तो मेरे को तो 20 में से 18 आते हैं, मैं इसमें इसको काउंट नहीं करवाना चाहता, मैं नहीं चाहता कि मुझे फिफ्थ के नंबर मेरे ऐड हो। तो ये सर्कल जो है क्वेश्चन नंबर वाला, ये इसीलिए कि आप इस सर्कल को अगर आपने यहाँ पे fill कर दिया तो इसका मतलब वो एग्जामिनर जो होगा वो इसका आंसर देखेगा ही नहीं। इस सर्कल को भरने का मतलब ये है कि आपने इस क्वेश्चन को अटेंड नहीं किया है। तो 20 में से आपने जो 16 अटेंड कर रहे हो वो उसके लिए ये वाले सर्कल नहीं भरने, लेकिन जो चार आप नहीं अटेंड कर रहे हो, लेट कि मैंने यहाँ पे सिक्स क्वेश्चन अटेंड नहीं किया तो उसका सर्कल मुझे भर देना कि भाई यहाँ पे दिखा दिया। अब इधर चाहे भरे भी होंगे ना तब भी ये एग्जामिनर देखेगा यार ये सर्कल भर रखा है ना हैश वाला, इसका मतलब इसका मार्क्स मुझे यहाँ पे नहीं इंक्लूड करना है। फिर मैंने थर्टीन भी यहाँ पे नहीं किया तो मैं थर्टीन को भी यहाँ पे सर्कल कर दूंगी, या मेरे को इसका नंबर इंक्लूड यहाँ पे नहीं करवाना है, चाहे मेरे यहाँ गड़बड़ हो गई हो या मैंने अटेंड ही नहीं किया हो, वो चीज आपको यहाँ पे देखनी है। तो सारी बातें आपको समझ में आ गई कि कैसे कैसे मार्क्स मिलेंगे। ओनली ब्लॉक को भरने पर भी मार्क्स मिल जाएंगे, ब्लॉक और सर्कल को भरने, बबल को भरने पर भी आपको मार्क्स मिल जाएंगे। इस लास्ट वाले हैश वाले सर्कल को अगर आपने यहाँ भर रखा है, इसका मतलब ये आपका not attempt गिना जाएगा, मतलब कि आपने इसके मार्क्स चाहे भर रखे हो लेकिन मुझे एग्जामिनर उसके मार्क्स यहाँ पे इंक्लूड नहीं करेगा। और सारे के सारे आपने यहाँ पे खाली छोड़ दिए, फिफ्टीन क्वेश्चन आपने पूरा का पूरा, ना तो चारों ब्लॉक भरे, ना ना तो चारों सर्कल भरे, ना ब्लॉक भरे, ना ये इधर क्वेश्चन नंबर वाला सर्कल भरा। इसका मतलब भी एग्जामिनर यही गिनेगा कि इसको आपने अटेम्प्ट नहीं किया है। देखो यहाँ भी लिखा हुआ भी है।
Uh, if the all the three that is four circles, जो चार ए बी सी डी वाले हैं, वो बॉक्स जो स्टार वाला है एंड लास्ट सर्कल जो नंबर वाला, क्वेश्चन नंबर वाला, are left blank, it will be considered that the question has not been attempted. इसका मतलब वो क्वेश्चन आपका अटेम्प्ट नहीं माना जाएगा। तो ये सारी छोटी-छोटी बात थी जो आपको एग्जाम में क्या करनी है, ध्यान रखनी है कि ये जो ब्लॉक है ये आपको भर कर ही आना है। इस ब्लॉक में आप 100% श्योर हो तभी अपने आंसर्स को वहां पर लिखना है। और गलती से आपने उस ब्लॉक में अगर गलत आंसर लिख दिया है तो आप यहाँ पे क्या कर दो, इस वाले को सर्कल कर दो और किसी और में आप लिख दो। अगर 20 में से आपको 18 अच्छे से आते हैं तो आप किसी और को वहां पर राइट कर सकते हो, ठीक है। तो ये छोटी-छोटी बातें थी जो आप एग्जाम में ध्यान रखोगे तो आपको जितने, अगर आपको 40, 50 में से पूरे 40 क्वेश्चंस अच्छे से आते हैं तो 40 आउट ऑफ 40 लाने से आपको कोई नहीं रोक सकता है। तो ये जो आपका, अ, ये जो स्टार वाला बॉक्स है ना, ये आपका पूरा 100% मार्क्स दिलाने में ये आपकी पूरी की पूरी मदद करेगा अगर आपने इसको सही से fill किया है तो। गलती हो जाएगी तो अगर कहीं पे बॉक्स भरने में गलती हो गई तो ये जो आपका हैश वाला सर्कल है ये आपकी हेल्प करेगा। इस, आप अपना आंसर दूसरा क्वेश्चन उसकी जगह पे अटेम्प्ट कर सकते हो अगर आपको 20 में से 18 क्वेश्चन या उससे ज्यादा क्वेश्चन आते हैं तो। तो कहीं भी कट नहीं करना है, ओवरराइट नहीं करना है, क्वेश्चंस का नंबर चेंज नहीं करना है कि ये पहला यहाँ है तो मैं यहाँ बना दूं, ऐसा आपको कहीं पर भी नहीं करना है। तो I hope आपको ये मोटी-मोटी बातें जो मैंने समझाई अच्छी से समझ में आ गई कि कैसे OMR sheet को fill करना है। तो take care, stay healthy, stay blessed, thank you.